हेलो wangxian फैमिली, आप सभी का स्वागत है गाइस। उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे। तो आज मैं आप सबके लिए इस फैन फिक्शन का नेक्स्ट पार्ट लेके आई हूँ। और गाइस सॉरी कि लेट हो गया, बट मैं सोच रही हूँ कि जो दोनों मैंने फैन फिक्शन शेयर किए हैं उनको मतलब कि मैं ऐसा करूँ कि एक मतलब कि एक को वेडनेसडे शेयर करूँ और एक को संडे, या तो फिर दोनों को साथ में शेयर करूँ। थोड़ी सी कन्फ्यूज़न है इस बात को लेकर। अगर आपको कोई माइंड में कोई आइडिया हो तो प्लीज़ बताइएगा। तो पिछले पार्ट में मैंने देखा था कि जो वेंग और वांगजी होते हैं वो अपने कमरे में होते हैं, मतलब कि वांगजी के कमरे में होते हैं कि तो ये वांगजी के कमरे में नॉक होता है, नॉक करता है कोई, बट वांगजी होता है अपने कमरे को खोलता नहीं है। तो जैसे ही वो नॉक करता है क्योंकि वांगजी को लगता है शायद कोई अड़ोस पड़ोस का कोई होगा, गलती से आ गया होगा। बट फिर अचानक से वांगजी का रूम खुलता है और एक लड़की उधर से भागती हुई आती है और आके वांगजी को ज़ोर से हक कर लेती है। और वांगजी देखता है उसकी तरफ और वेंग जो होता है ये बहुत हक्का बक्का होकर देख रहा होता है। जो लड़की होती है वो बहुत ही मतलब कि हॉट सी होती है और बहुत उसको हक करती है वांगजी को और फिर उसको किस कर लेती है वेंग के सामने ही। और जो वेंग होता है वो तो बस उसके मुंह खुल जाते हैं कि क्या हो रहा है यहाँ पे। वांगजी उसको हटाता है बट हटती नहीं है। और वो जो लड़की होती है वो एक्चुअली वांगजी की गर्लफ्रेंड होती है और वो यहाँ पे आई होती है वांगजी के साथ हुकअप करने के लिए, उसके साथ मतलब कि इंटीमेट होने के लिए आई होती है, क्योंकि बहुत टाइम हो गया था उन दोनों को मिले हुए। तो इसलिए वो आती है और वो आके मतलब वांगजी उससे किस करती है। फिर वांगजी के साथ मतलब कि उसको मतलब सेड्यूस करने लग जाती है, उसके साथ उसको कहती है, उसको बोलती है कि वांगजी चलो ना हम साथ में नाइट स्पेंड करते हैं। तो वांगजी का तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया, तुम जाओ भी, तुम ठीक नहीं हो, क्या तुमने कुछ ड्रिंक वगैरह किया है? तो वो लड़की कहती है कि मैंने कुछ नहीं किया, तुम कैसी बातें कर रहे हो, पहले तो हम इतना साथ में एंजॉय किया करते थे और अब देखो तुम्हें क्या हो गया, तुम कुछ करते ही नहीं हो, पता नहीं तुमने हफ्ता हो गया तुमने मुझे ना फ़ोन किया ना मेरे से पूछा हाल चाल, तुम्हें पता है मैंने तुम्हें कितना मिस किया है बेड में, चलो ना चलते हैं, आज मैं इसलिए बहुत जल्दी आई हूँ, आज हम कल सुबह तक एंजॉय करेंगे, चलो मेरे पास सारा सामान है। जब वेंग इसको देखता है तो हंस रहा होता है, वांगजी इसके देखता है वेंग की तरफ और वेंग जो होता है उसने तो अपनी आंखें गड़ा के उस लड़की को देख रहा होता है और लड़की जो होती है बिना शर्म के वांगजी को ये सब चीज़ें बोल रही होती है और कहती है कि चलो ना चलो ना, पर वांगजी होता है उसको हटाता है, वो नहीं मान रही होती है लड़की। और फिर जो उसकी गर्लफ्रेंड होती है वांगजी की शर्ट को होता है उसे ओपन करने ले जाती है, उसके नेक पे उसको किस दिन ले जाता है। तो वांगजी क्या करता है उसके हाथ को पकड़ता है और पकड़ के उसको बाहर ले जाता है, क्योंकि वहाँ वेंग था तो उसको था कि वो वेंग के सामने क्या बात करेगा। और फिर वो उसको बोलता है बाहर ले आकर तुम्हें शर्म नहीं है, तुम कैसे हरकतें कर रहे हो और कोई देख लेगा तो। तो वो लड़की जो उसकी गर्लफ्रेंड होती है वो कंफ्यूज होते हुए कहती है कि तुम वहाँ तुम ठीक तो हो, कौन देखेगा, सिर्फ तुम और मैं ही तो थे तुम्हारे कमरे में और कोई था ही नहीं, तुम कैसी बातें कर रहे हो, और वैसे ये कौन सा फर्स्ट टाइम है जो हम करने वाले हैं, इसमें शर्म कैसी है। तो वांगजी कहते हैं कि देखो मेरी बात सुनो, अब अभी मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, आ, मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ, अभी तुम घर जाओ। तो लड़की कहती है कि नहीं मेरा अभी मूड है, मुझे अभी चाहिए। तो वांगजी कहते हैं मेरी बात को समझो, जाओ तुम घर जाओ, मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ।
तो वो बड़ी मुश्किल से जो उसकी गर्लफ्रेंड होती है उसको वहाँ से भेजता है और कमरे में आता है। जैसे वो कमरे में आता है तो वहाँ जो वेंग होता है वो वो जाके वांगजी के ऊपर कूद जाता है, और चिपक जाता है और हँसते हुए कहता है ओ my baby, oh my darling, तुम ठीक तो हो, चलो ना चलो ना हम बिस्तर पे चलते हैं। मतलब कि वो वांगजी को टीज़ कर रहा होता है उसकी गर्लफ्रेंड के रिएक्शन कर करके। तो वांगजी उसको अपने हाथ से हटा देता है, इसके कारण वेंग गिर जाता है और वो कहता है कि तुमने मुझे गिराया क्यों, मुझे लग जाती तो। तो वांगजी कहता तुम्हें अब क्या लगेगी, तुम तो पहले एक घोस्ट हो, तुम्हें क्या लगेगी। तो वेंग कहता है कि अच्छा अच्छा ठीक है। और अच्छा तो फिर कहता है कि मैंने तो सोचा ही नहीं था कि तुम्हारी इतनी हॉट गर्लफ्रेंड होगी। ओह, तभी मैं कहूँ कि जब बचपन में जो लड़का आया करता मुझसे मिलने के लिए वो बड़ा होने के बाद आ क्यों नहीं रहा है, तो ये रीज़न है, वो आजकल यहाँ बिज़ी रहता है, आजकल यहाँ रात स्पेंड कर रहा है, आजकल बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रहा है, तभी नहीं आ पा रहा, तभी टाइम नहीं मिल पा रहा ना उस बच्चे को। सही बात, तभी मैं कहूँ जब से बड़ा हुआ कभी आया क्यों नहीं, और आखिर में मुझे क्यों उसको ढूंढना पड़ा। तो वांजी कहता चुप रहो तुम, तुम्हें इस मामले से कुछ लेना देना नहीं है। अच्छा तो वे कहते हैं अच्छा मैं कुछ मैं कौन सा कुछ कह रहा हूँ बेबी, मैं तुम्हें कुछ कह ही नहीं रहा। तो वांजी कहता है मुझे सब बोलना बंद करो। तो वो कहता है मैं तुम्हारी नकल कर रहा हूँ ना। तो वांजी कहता है मत करो, मुझे पसंद नहीं है। तो वे कहता है बट मुझे बहुत पसंद है, उसको टीज़ कर रहा होता है। फिर जब वांजी कहता है कि मैं अपने पार्ट टाइम जॉब पे जा रहा हूँ, तुम घर का ध्यान रखना। तो वो जो वेंग होता है उसे पूछता है कि तुम पार्ट टाइम जॉब करते हो? तो वांजी कहता है कि हाँ मैं पार्ट टाइम जॉब करता हूँ, क्योंकि मैं अपनी स्टडी का खर्चा खुद निकालता हूँ और जब मैं इस कमरे में रह रहा हूँ उसका रेंट ही मैं ही भरता हूँ। तो इस पर जो वेंग होता है वो थोड़ा खुश होते खुश होते हुए कहता है कि बहुत अच्छी बात है कि तुमने मतलब कि तुम अपने आप अपने अकॉर्डिंग रह रहे हो और मतलब कि अपनी फ़ीस खुद पे कर रहे हो और ख़ुद जॉब कर रहे हो और ख़ुद जो तुम पैसे हैं वो पे कर रहे हो। मेरे को तो आज तक कभी इस चीज़ का मौका नहीं मिला, मैं भले ही बहुत अमीर था बट मैंने कभी भी कुछ पैसे कमाए नहीं, कुछ लाइफ जी नहीं, कहीं मैंने किसी से प्यार नहीं किया, कभी कोई रिलेशनशिप में नहीं रहा, मुझे पता ही नहीं प्यार होता है क्या, आज तक मैंने कभी फील नहीं किया और छोटी सी उम्र में मेरी मौत हो गई, तो मुझे इन सब चीज़ों के बारे में कुछ नहीं पता। तो वो जो लड़का होता तो वांजी होता है उसको कहता है कि शायद तुम्हारे लिए नेक्स्ट लाइफ में ऐसी बहुत सी चीज़ें होंगी, वेंग तुम उदास मत हो। तो वेंग जो हँसते हुए कहता है नहीं नहीं मैं उदास नहीं हूँ, मैं तो बस मैं तो बस शुक्र करता हूँ कि शुक्र है मुझे ऐसी चीज़ देखने को नहीं मिली जो मैंने अभी देखी, वो बेबी बेबी वाली। तो वे वांजी कहता चुप करो मैं चल रहा हूँ, और वांजी स्माइल करके वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद वेंग भी बहुत हंस रहा होता है और कहता है कि ये वांगजी भी ना। उसके बाद फिर जैसे वांगजी आता है तो वेंग जो होता है अपने कमरे में बोर हो रहा होता है, वो कुछ ना कुछ ढूंढ रहा होता है अपना टाइम पास करने के लिए। तभी जो उसको ना वहाँ पे लैपटॉप पड़ा हुआ दिखता है, तो वेंग ध्यान से देखता है उसको और लैपटॉप को आगे पीछे घुमा घुमा के वो जैसे उस लैपटॉप को खोलता है तो कहता है कि वाह इतना पतला कंप्यूटर, हमारे में कहता है मेरे टाइम में तो इतने मोटे मोटे कंप्यूटर हुआ करते थे, वो ये तो बहुत स्लिम ट्रिम है, इसमें कोई तार भी नहीं है, ये कैसे चलता होगा, वो ऐसे कहता है। और फिर उसको याद आता है कि जब जब वो मतलब कि अपने जब कब्र पे था तो उसने मतलब एक बार एक जो लड़का था वहाँ पे, वो किसी को विज़िट करने आया था तो उसके हाथ में ये सेम चीज़ देखी थी लैपटॉप की और उसके ज़रिए वो मतलब किसी को वीडियो कॉल भी कर रहा था। तो उसको याद है शायद ये वही चीज़ है। और फिर वेंग होता है उसको खोलता है और उसको सब चीज़ें मतलब कुछ कुछ चीज़ें चलानी आ रही थी, वो छेड़छाड़ करता है और ऐसे ही खोलता है उसमें मतलब वांजी की पिक्स खुलती हैं। तो ये काफ़ी स्टनिंग और हॉट सेक्सी पिक्स होती हैं। उनको देख के वांजी कहता है कि ज़रूर वांजी ना अपनी इन सब पिक्स को ही लड़कियों को भेजता होगा, तभी उसकी इतनी सुंदर गर्लफ्रेंड है। और फिर जो वहाँ पे मतलब कि वांजी का जो फेसबुक अकाउंट होता है वो लॉगिन होता है तो वेंग होता है उसके फेसबुक अकाउंट उस अकाउंट को ओपन करता है जहाँ पे वांगजी की जो पिक होती है, पिक्स होती है वांगजी की जो सोशल लाइफ होती है वो काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है। तो वेंग सोचता है कि ये तो पर्सनल लाइफ में बहुत शांत है और उसकी जो जो उसने फेसबुक पे अकाउंट और जो लाइफ बना रखी है काफ़ी डिफरेंट है। कितनी स्टनिंग पिक्स ऐसा लग रहा है कि ये बहुत खुश, बहुत हाई पर्सन है, पर ये बहुत शांत है। हाँ वेंग अपने मन, वांगजी ने मन सोच, वेंग अपने मन में सोचता है और फिर उन पिक्स को देखता है, कहता है कि चलो अच्छी है। और फिर वो मतलब ऐसे स्क्रॉल वगैरह कर रहा होता है कि तभी बाय मिस्टेक्स मतलब कि वो मतलब कि कुछ फ्रंट कैमरे से कुछ पिक्स ले लेता है अपने कमरे की और वो मतलब कि गलती से स्टोरी पे पिक अपलोड कर देता है वांगजी की। और उसके बाद जो वांग वेंग होता है वो कुछ मतलब कि ऐसी एडल्ट जो चीज़ें होती हैं वो देखने लग जाता है और उसको पता नहीं होता कि जो उसका जो कैमरा है वो ओपन है और लाइव आ रहा होता है वहाँ पे और उसका लाइव चीज़ होती है वो वहाँ पे चल रही होती हैं कि तभी जो उसके जो वांगजी का जहाँ वर्क प्लेस होता है वहाँ पे उसके जो वर्कर होते हैं वो इस चीज़ को देखते हैं और वांगजी की तरफ बोलते हैं और कहते हैं कि वांगजी तुम तो यहाँ हो, फिर तुम्हारा जो फेसबुक का ये लाइव है ये कौन चला रहा है और मतलब कि इस पर सब चीज़ें कहाँ से आ रही हैं। तो जैसे ही वांगजी देखता है और कहता है कि ये, और फिर वांगजी दिमाग में जोर डालता है और वांगजी सोचता है कि ज़रूर ये कहीं वेंग तो नहीं है। उसके दोस्त कहते हैं कि शायद तुम्हारी आईडी किसी ने हैक तो नहीं कर ली, तुम्हारा पासवर्ड किसको पता था, ये कैसे हो सकता है। तो वांग तो वांगजी कुछ नहीं कहता, फिर कहता शायद ये कोई मेरा रिलेटिव तो नहीं है। ऐसा करके वांगजी कहता है कि मुझे जाना होगा, बाद में मिलता हूँ। ऐसा करके तुरंत भाग लेता है और वहाँ से निकल जाता है। और फिर वांगजी देखता है कि जो उसके फेसबुक आईडी पे कुछ और मतलब स्टोरीज़ ही पढ़ रही होती हैं और ये स्टोरी सर पढ़ती है इसमें मतलब कि इस बार वेंग ने इंटरनेट से मतलब कि कुछ अडल्ट पिक्स लेके उनको स्टोरी पोस्ट कर दी थी। अब ये पता नहीं शायद वो देख रहा था कि नहीं देख रहा था, बाय मिस्टेक उससे ऐसे मर्जी हो गई पर हो गई। और जब इस चीज़ को वेंग दे वांगजी देखता है तो वो तुरंत हबड़ा घबड़ी में भागता भागता वो घर पहुंचता है, क्योंकि उसको था कि अगर लोगों ने देख लिया कि ये क्या क्या हो रहा है उसकी आईडी के साथ तो बस वो तो गया, कहीं उसके जो घर वालों ने सब देख लिया तो उसका क्या ही बनेगा। उसके भागता भागता घर जाता है और जाते हुए खोलता है, कहता है वेंग। वेंग जो होता है आराम से लेट के उसे लैपटॉप यूज़ कर रहा था, कहता है वांग जी तुम आ गए, तुम्हारा जो लैपटॉप है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, पता है मैंने बहुत कुछ देखा इसके अंदर, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया।
तो ये वांगजी आके उससे लैपटॉप छीनता है और छीन के जो उसकी जो स्टोरेज वगैरह सब डिलीट कर देता है और उसका जो अकाउंट होता है उसको लॉग इन कर देता है वहाँ से और कहता है तुम्हारा दिमाग ख़राब, तुमने क्या किया पता है अभी? तो वेंग कहता तुमने ऐसा बिहेव क्यों किया, मैंने तो तुम्हारा लैपटॉप तो यूज़ किया था और क्या यूज़ कर लिया, तुमने लैपटॉप क्यों छीन लिया मुझसे? तो वांगजी कहता तुम्हें पता है तुमने अभी क्या किया? तो वो कहता है कि मैंने क्या किया मुझे बताओ सही, गलती क्या है मेरी? तो जो वांगजी होता है कहता है कि तुम्हें पता है तुमने अभी क्या क्या चीज़ें पोस्ट की हैं मेरी स्टोरी पे और कितने लोगों ने देखा है और उसके कारण पता नहीं मुझे अभी पता नहीं कहीं मेरे घर वालों ने देख लिया तो पता नहीं क्या ही बनेगा मेरे, और पता नहीं मुझे कितने मैसेज आ रहे हैं, इवन कि मुझे मेरी गर्लफ्रेंड का ही मैसेज आ रहा है कि मैंने क्या कुछ डाला हुआ है, अब बताओ मैं क्या जवाब दूँ सभी को। तो जो वेंग होता है कि मैंने तो नहीं डाला, मुझे नहीं पता कैसे बढ़ गया। तो वांजी कहता है कि तुम्हें नहीं पता पर तुम्हारी गलती तो है, तुम्हें ऐसे छेड़खानी करने की क्या ज़रूरत थी, तुम्हें मेरी चीज़ों को हाथ लाने की क्या ज़रूरत थी। तो वेंग कहता है इसमें इतना गुस्सा होने की कौन सी बात है, छोटी सी चीज़ है, इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो। तो वांजी जो है गुस्सा करता है, तुम्हें नहीं पता छोटी चीज़ है, अगर इससे जो बाकी लोग देखेंगे वो मेरे बारे में क्या सोचेंगे, इससे मेरी इमेज ख़राब होगी, तुम्हें ये बात का थोड़ी सी चिंता है। तो वेंग कहता है कि बट मैंने ऐसा कुछ नहीं किया वांजी, तुम इतना गुस्सा मत करो। तो वांजी कहता है मैं समझ नहीं आया तुम्हारा क्या करूँ, मुझे लगता है कि तुम्हें यहाँ पे लिया के गलती की है या तुम्हें तुम्हें कुछ समझ नहीं आता, तुम मेरी चीज़ों को आगे से कभी हाथ नहीं लगाओगे। तो जब वांजी उसको डांट रहा होता है, वेंग को बुरा लगता है, तो जो वेंग होता है वहाँ से गायब हो जाता है। तो वांजी कहता है अब तुम कहाँ चले गए? तो वेंग कुछ नहीं बोलता। तो वांजी कहता है अच्छा तो तुम गुस्सा होना नाटक करोगे, तो मैं जो करना करो, मैं तुम्हें नहीं मनाने आने वाला हूँ और मैं बहुत बिजी हूँ। ऐसा है कि जो वांजी होता है वो भी वहाँ से चला जाता है बाहर और बाहर जाके थोड़ा सा वॉक वॉक करता है और तभी जो उसको मतलब कि फ़ोन्स आते हैं उसके कुछ फ्रेंड्स के, उसकी जिया वगैरह के, और वो मतलब कि पिक नहीं करता क्योंकि उसको था कि वो क्या ही बताएगा स्टोरीज वगैरह क्या explanation देगा। कि तभी जो वांजी को है जो उसके बड़े भाई का फ़ोन आता है, आ, वो वो उस, उस, उसको फ़ोन आता है तो वांजी उठाता है उनके फ़ोन को और वो उससे पूछते हैं कि वांजी क्या सब कुछ ठीक है? तो वो कहता है कि जी ब्रदर सब ठीक है। तो फिर वो पूछते हैं कि तुमने आज अपनी इंस्टाग्राम आईडी पे ये क्या अपलोड किया था, क्या तुम मुझे बता सकते हो, क्योंकि तुम ऐसी चीज़ें अपलोड करते नहीं हो, क्या तुम्हारी पासवर्ड किसी और के पास है या फिर तुम्हारा फ़ोन खो गया है। तो जो वांगजी है वो कहता है कि ब्रदर ऐसा कुछ नहीं है, वो मतलब कि मैं आपको क्या ही बताऊँ, वो सब गलती से हो गया था, इसमें मेरी ही गलती थी। तो वो कहता है कि मतलब, तो वो कहता है कि मेरा फ़ोन मेरा मेरा फ़ोन ना वो रह गया था स्टोर रूम में ही, स्टोर में ही मैं गया था और वहाँ किसी और के हाथ लग गया था, तो उस वो छोटा बच्चा था, उसने छेड़खानी की और उसने ये सब कर दिया। तो उसके जो ब्रदर होता है कहता है क्या क्या छोटा बच्चा ऐसे देखता होता है, तो चीज़ें उसने अपलोड की हुई थी। तो वो कहता है कि मुझे नहीं पता ब्रदर, शायद किसी और के हाथ में भी लगा हो, बट ये मैंने नहीं अपलोड किया। तो उसके भाई कहते हैं कि मुझे तो पता ही है तुमने नहीं किया, बट ये किया किसने है, तुम्हें इसी का पता लगाना चाहिए वांग जी, कोई तुम्हारे फ़ोन का ऐसे गलत यूज़ भी कर सकता है। तो वो कहता है कि जी ब्रदर, बट ये मुझको पता है कि ये कोई बात नहीं, जिसने भी किया होगा मैं उसको बाद में देख लूँगा। मतलब कि वांगजी होता है वैसे ऐसे करके बात को रफा दफ़ा कर देता है वहाँ पे। उसको था कि अब बस वो बात को भगा के मारे और ख़त्म करे। क्योंकि वो चाहता है कि उसके ब्रदर को पता लगे कि जो वांगजी है वो अभी भी घोस्ट देख सकता है और मतलब कि वो एक ज़िंदा घोस्ट को अपने घर ले आया है, क्योंकि वांगजी जो है झूठ बोल रहा होता है कि अब उसकी जो ये प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो गई है, क्योंकि उसके जो ब्रदर और, और अंकल थे फिर इन चीज़ों के कारण वो उसको घर से बाहर नहीं जाने दिया करते, हमेशा उसको घर पे रहते थे और वांगजी को जो है अब घर पे नहीं रहना था और तो इसलिए उसने झूठ बोला था कि हाँ वो बिल्कुल ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। तो इसलिए वो कहता है कि हाँ मतलब बिल्कुल ठीक है, और वो इन सब बातों को नहीं बताता है कि उसकी क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। उसके बाद होता ऐसा है कि काफ़ी देर हो जाने के बाद जब रात को वांगजी घर आता है तो वहाँ पे वेंग नहीं होता है। तो जो वांगजी होता है वो चिल्लाता है वेंग कहाँ हो तुम, बट वेंग का कोई जवाब नहीं आता। तो फिर वांगजी चिल्लाता है वेंग कहाँ हो तुम, मैं तुमसे बात करनी है, तुम कहाँ चले गए। तो फिर वांगजी कहता है अब ऐसे हरकतें करना बंद करो, अच्छा ठीक है तुम मुझसे गुस्सा हो मुझे पता लग गया, कहीं ना कहीं मेरी भी गलती, मैं ज़्यादा बोल गया था, तुम कहाँ हो, तुम आप सामने आओगे कि नहीं आओगे। बट वांगजी के बारे में बोलने के बाद जब वेंग सामने नहीं आता तो वांगजी को थोड़ा डर लगता है कहीं वेंग जो है उसको छोड़ के चला तो नहीं गया, कहीं दूर तो नहीं चला गया। वो तुरंत जो वांगजी भागता है उधर देखता है, वो देखता है कि सब जगह उसको वेंग कहीं नामो निशान नहीं पता लग रहा। फिर वो परेशान हो जाता है, उसको समझ नहीं आता क्या करे। कि तभी वांगजी के ख्याल में आता है कि टेरेस उसके जो ऊपर उसके जो रूम है उसके ऊपर की जो छत है वो वेंग को अच्छी लगी थी, कहीं वेंग वहाँ तो नहीं है। ऐसा है कि तो वांगचुन भागता भागता जाता है, देखता है कि वेंग जो होता है वहीं खड़ा होता है और खड़ा वहाँ पे आँखें बंद करके हवा को महसूस कर रहा होता है। तो वांगजी उसके पास आता है, कहता है कि तुम यहाँ हो, तुम्हें पता है मैं तुम्हें कहाँ कहाँ ढूंढा। तो वेंग कहता है क्या हुआ, तुम्हें कोई ज़रूरी काम था, मुझे लगा कि तुम तुम तुम्हें मेरी ज़रूरत नहीं है, तुम गुस्सा हो मुझसे इसलिए मैं आ गया। और फिर वेंग जो होता है उससे माफ़ी मांगना आता कहता है कि मुझे बात समझ में आ गई, कहीं ना कहीं इसमें मेरी ही गलती थी वांगजी, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं थी, तो इसके लिए I am sorry, मुझे माफ़ कर दो। तो वांगजी कहता है कि इसमें मेरी भी गलती थी वेंग, इसमें सिर्फ तुम्हारी गलती नहीं थी, क्योंकि मैं अभी तुम पे बहुत चिल्लाया था जबकि इतनी बड़ी कोई बात नहीं थी, तुमसे गलती से ही हो गया, तुम्हें कौन सा चीज़ों के बारे में पता था। तो वेंग कहता है कि हाँ। तो वांगजी फिर उसके पास आता है और जाके उसके सिर पे जो है टैप टैप करता है, कहता है कि अच्छा चलो मुझे माफ़ कर दो और छोड़ो इन सब बातों, चलो वापस चलते नीचे। तो वेंग कहता है क्या मैं चलूँ, क्या तुम मुझे देख देखना चाहोगे अंदर? तो वांगजी कहता है कि हाँ क्यों देखना चाहूँगा तुम्हें, चलो मैं तुम्हारा कब से वेट कर रहा था, चलो चलो। ऐसे करके वांगजी उसको ले जाता है और फिर उससे बातें करता है, कहता है कि मैंने ना आ, मतलब कि मैंने ना हॉस्पिटल में बहुत जगह हॉस्पिटल में पता किया है कि जब जिस टाइम तुम्हारी डेथ हुई थी, मतलब कि आज से कम से कम करीबन बीस साल पहले की बात है, तो तुम्हारी डेथ हुई थी, तो मैं मतलब कि उस चीज़ का पता कराने के लिए मैं बहुत सारे हॉस्पिटल में गया, क्योंकि जो तुम्हारी डेथ हुई थी वो डिसीज़ के कारण हुई थी मतलब तुम्हारे हेल्थ इशू थे कोई। तो मैं मतलब कि इस चीज़ को पता करने गया था कि क्या तुम्हारा किस जगह ट्रीटमेंट वगैरह चल रहा था, क्योंकि तुमने मुझे कुछ चीज़ें बताई थी तो उसको लेकर ही, बट अब तक मुझे कुछ उतना खास क्लू नहीं मिला है। तो मैं सोच रहा हूँ कि इस बार मैं तुम्हें भी लेके जाऊँ, शायद तुम्हें कुछ चीज़ें याद आ जाएँ। तो हम ऐसा करेंगे कि कल तुम और मैं बाहर चलेंगे और मैं तुम्हें ऐसी बहाने तुम्हें कुछ जगह दिखा लूँ, घुमा भी लूँगा और अपना काम भी कर लेंगे। अब तो तुम खुश हो, तुम्हारा मूड से अच्छा हो जाएगा। तो वे मतलब खुश होकर उसको हग कर लेता है और कहता कि you are the best Wang ji, तुम बहुत अच्छे हो, आखिर अब जाके मेरा मूड सही हुआ है, हम चलेंगे ना बाहर कल बाहर। तो वांग जी कहता है कि हाँ हम चलेंगे। तो वो दोनों बहुत खुश हो जाते हैं और फिर वांग जी अपने मन में सोचता है कि आखिर वो वेंग की मदद कैसे कर सकता है, क्योंकि उसने बहुत ट्राई किया वेंग का, मतलब कि जब वो अपने काम के बाद उसको फ्री टाइम मिला था लंच का, तो उसने मतलब बहुत ज़्यादा हॉस्पिटल्स में कॉल वगैरह लगाया और पूछा कि क्या उनके पास रिकॉर्ड वगैरह होता है, बट ज़्यादातर हॉस्पिटल ने ही कहा कि इतना पुराना रिकॉर्ड वो लोग नहीं रखते हैं, और रखते भी होते हैं तो वो अपने मतलब कि ओल्ड हाउस में रखते होते हैं, और उनके जो ओल्ड हाउस हैं उनका डाटा होता है वो हमेशा मतलब कि कुछ समय के बाद बदल दिया जाता है, तो कोई श्योरिटी नहीं है कि बीस साल पुराना डाटा होगा कि नहीं होगा। इस बात को सोच रहा होता है और दुखी हो रहा होता है जो, तो फिर वो वेंग को बताता नहीं है कि, बट वो वेंग को ऐसी होप देता है ताकि बस वेंग खुश रहे। तो इसी के साथ वो दोनों होते हैं जब अपने कमरे में जाते हैं और जाके आराम से सो जाते हैं। तो वेंग उससे पूछता है कि मैं कहाँ सोऊं, तो वांग जी कहता है कि तुम्हें भी सोने की जरूरत, तुम तो घोस्ट हो ना। तो वो कहता है तो क्या हो गया वांग जी, मैं घोस्ट हूँ तो मैं सो नहीं सकता कि मुझे भी जगह दो। ऐसा करके वो जाके वांग जी के बेड के पास सो जाता है, उसको उसके बहुत पास से, और उसको हल्का सा ऐसे उसके चेस्ट पे हाथ रख लेता है, कहता है कि ये जगह बहुत कंफर्टेबल है, मैं यहीं सोऊंगा। तो वांग जी कहता है तुम्हारा दिमाग ख़राब होगा, तुम यहाँ नहीं सो सकते। तो कहता है क्यों, मैं यहाँ क्यों नहीं सो सकता? तो कहता है कि तुम यहाँ नहीं सो सकते, नहीं सो सकते, यहाँ मैं सोऊंगा। तो वेंग कहता है कि यहाँ इतनी जगह है, इतना बड़ा बेड है, अगर एक आदमी और सो जाएगा तो क्या चला जाएगा तुम्हारा। तो तो वेंग वांग जी कहता है कि नहीं, अगर तुम्हें सोना तुम कहीं और जाके सो, यहाँ मैं सोया हुआ हूँ। तो वेंग कहता है कि मैं तुम्हारा गेस्ट हूँ, तुमने गेस्ट कैसे कैसे पता कर सकते हो। तो वांग जी कहता तुम गेस्ट नहीं, तुम घोस्ट हो, तो इसलिए चुप रहो और जाके कहीं और सो जाओ, अगर तुम्हें सोना ही है, और वैसे भी तुम्हें नींद तो आती नहीं होगी। तो मैं कहता कि नहीं ऐसा नहीं है, मुझे बहुत नींद आती है, मैंने जो अपना आधी ज़िंदगी का जो घोस्ट वाला हिस्सा है वो सो के बिताया ज़्यादातर, क्योंकि मैं सोता ही रहता था हमेशा। तो वांग जी कहता क्या घोस्ट भी सोते हैं? तो कहता कि बाकियों का नहीं पता, बट मैं ज़रूर सोता हूँ क्योंकि मुझे नींद आती है। तो वांग जी कहते कि अच्छा तो फिर तुम कहाँ सोओगे? तो कहता मैं जगह दो। तो फिर वांग जी होता है वो क्या करता है कि मतलब कि उसके बेड के पास नीचे बिछा देता है एक बिस्तर और कहता है कि तुम यहाँ सो जाओ और मेरे बेड में मत आना क्योंकि मुझे पसंद नहीं है। तो वेंग स्माइल कहता है क्यों, क्या तुम्हें डर है कि कहीं मैं तुम्हारे साथ कुछ कर तो नहीं दूंगा? तुम डरते हो वांग जी, तुम्हारे पास एक गर्लफ्रेंड है और फिर भी तुम इतना डरते हो। सो सैड तो वांगजी होता है उसको सिरे मारता है, चुप कर सो तुम कुछ कर भी नहीं तुम्हें घोस्ट हो जाएगा सो जाओ। तो वेंग कहता है कि क्या पता मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ, ज़रूरी थोड़ी है कि घोस्ट कुछ कर नहीं सकते, अगर मैं अपनी भी आऊँ तो। तो वहाँ क्या चुप करो और सो जाओ। तो इसके बाद पार्ट एंड करते हैं guys thank you so much उम्मीद है आपको पार्ट अच्छा लगेगा। और इसके बाद जो नेक्स्ट स्टोरी मैं शेयर करूँगी, वो मैं अपना जो मैं स्टोरी चला रही हूँ वेंग और वांगजी की अनदर वर्ल्ड वाली, वो चलाऊँगी। तो थैंक यू सो मच उम्मीद है आपको अच्छा लगा।